नमस्ते, मेरा नाम उमेश है और Umesh talk यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आप में से काफ़ी सारे लोगों का जो है हमेशा यहाँ पे क्वारीज रहता है कि बिहार का जो पशु शेड योजना चलता है, जिसके अंतर्गत जो भी पशु के शेड बनाने के लिए लगभग एक लाख साठ हज़ार रुपये की सहायता राशि दी जाती है, उसको हम लेने के लिए कैसे फॉर्म को फिल करेंगे, कौन लोग फॉर्म को फिल करेंगे, इसके लिए जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होता है वो क्या होता है और किस तरह से हमें जो है एक लाख साठ हज़ार रुपये की सहायता राशि दी जाती है, इसके बारे में कंप्लीट वीडियो बनाइए और बताइए। तो आज का वीडियो जो है बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्योंकि आज की इस वीडियो में आपको हम बताने वाले हैं कि आखिर बिहार पशु शेड योजना क्या है, ठीक है, इसमें फॉर्म को कैसे फिल किया जाता है और किस तरह से अगर आपके पास भी पशु है, मतलब कि आप गाय भैंस पाले हुए हैं, तो उसका शेड बनवाने के लिए किस तरह से जो है आप अनुदान प्राप्त कर सकते हैं, सारा जानकारी जो इस वीडियो में आपको हम क्लियर करके बताएंगे। लेकिन उससे पहले अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि आपका एक लाइक मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है ऐसे ऐसे वीडियोज बनाने के लिए। सबसे पहले हम समझ लेते हैं कि आखिर ये पशु शेड योजना है क्या। आपको हम बता दें कि अगर आपके पास भी तीन से ज़्यादा पशु है तो आप जो है इस स्कीम के माध्यम से पशु शेड योजना के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसमें जो मतलब प्रक्रिया होता है वो जो है पशु शेड पहले आपको निर्माण करवानी होती है, उसके बाद ही सरकार इस पे आपको अनुदान देती है। और आपका जो अनुदान होता है वो जो है आपके पशु के ऊपर डिपेंड करता है कि आपके पास कितने पशु है और आपने कितने पशु का जो है शेड निर्माण करवाया हुआ है, उस पर कितना आपको अनुदान मिलेगा वो उसके ऊपर डिपेंड करता है। तो चलिए ले चलते हैं कंप्यूटर के स्क्रीन पर, आपको बताते हैं कि कैसे क्या क्या करना है और क्या क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रखे जाते हैं और किस तरह से आपको अप्लाई करना है। उसके लिए सबसे पहले अपने कंप्यूटर के ब्राउजर में टाइप करना है Pashu Shed Yojana Bihar easy to net. जैसे ही सर्च करेंगे तो आपके सामने जो एक आर्टिकल खुलेगा जो कि फर्स्ट में ही रहेगा, इसको यहाँ से ओपन कर लेना है। इसका लिंक भी हम प्रोवाइड कर दिए हैं, जहाँ पे क्लिक करके आप आ सकते हैं। देख सकते हैं कि आपके पास जो भी पशु है उसका जो है शेड आप बनवा सकते हैं और उस पर जो है अनुदान प्राप्त कर सकते हैं। इसका मेन मकसद यही होता है। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि इसमें जो है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या रहता है। देखिए, इस योजना का लाभ उन्हीं किसानों को दिया जाएगा जिनकी आजीविका सिर्फ पशुपालन पर निर्भर है। यानी कि अगर आप पशुपालन करते हैं, आपके पास तीन से ज़्यादा पशु है तो आप जो है इस योजना का लाभ ले सकते हैं। यहाँ पे बता दिया गया है कम से कम जो है तीन पशु होना चाहिए। इस योजना के तहत केवल उत्तर प्रदेश, बिहार, मध्य प्रदेश और पंजाब के जो राज्य के लोग होते हैं वही लाभ उठा सकते हैं। यानी कि ये जो पशु शेड योजना है वो जो है फिलहाल चार ही स्टेट में यहाँ पे चलाए जाते हैं। इस योजना के तहत लाभ पाने के लिए बेरोजगार युवा, लघु किसान या फिर कोई और व्यक्ति भी यहाँ पे आवेदन कर सकता है। साथ ही साथ यहाँ बताया गया है कि इस योजना के तहत आप गाय, भैंस, मुर्गी और बकरी जैसे अन्य पशु का पालन और शेड निर्माण पर अनुदान प्राप्त कर सकते हैं। यानी कि आप भैंस, गाय, मुर्गी और बकरी जैसे पालन करते हैं तो उस पर जो है यहाँ पे शेड उसका निर्माण करवाकर अनुदान प्राप्त कर सकते हैं।
अब यहाँ पे पशु शेड योजना के लाभ क्या मिलते हैं वो समझ लीजिए। देखिए सबसे पहले आपको हम बता दें कि यहाँ पे अगर आपके पास तीन पशु है तो उसके लिए जो है पचहत्तर हज़ार से लेकर अस्सी हज़ार रुपये जो है आपको अनुदान दिए जाएंगे और कम से कम जो है तीन पशु आपके पास होना चाहिए। अगर आप चार पशुओं के लिए आवेदन करते हैं तो एक लाख सोलह हज़ार रुपये की सहायता राशि दी जाती है और वही आपका जो पशु है तीन से अधिक यानी कि छः है तो उन्हें एक लाख साठ हज़ार रुपये की जो है वित्तीय सहायता यहाँ पे प्रदान की जाएगी। यानी कि आपके पास कितना पशु है उसके हिसाब से यहाँ पे आपको अनुदान दिया जाता है, जो कि अधिकतम एक लाख साठ हज़ार रुपये यहाँ पे दिया जाता है। कब और कैसे मिलेगा अनुदान? देखिए यहाँ पे क्या होता है कि सबसे पहले जो है पशुपालन आ, मतलब मान लीजिए आप पशुपालन करते हैं तो उसके लिए जो है आपको एक शेड का निर्माण करवाना होता है, मतलब कि एक शेड बनवाना होता है और उस शेड के बेस पे जो है आपको आवेदन करना होता है कि हमने जो है शेड बनवाया हुआ है। उसके बाद जो है आपको पैसे गवर्नमेंट यहाँ पे अनुदान के तौर पे देती है। तो ऐसा नहीं है कि आपको पैसे देगी तब आपको बनवाना है, पहले आपको बनवाना होगा उसके बाद ही आपको जो है अनुदान मिलता है। अनुदान का नियम यही होता है, ठीक है। उसके बाद आप मतलब आवेदन करते समय जो भी आप मतलब अकाउंट नंबर देंगे उसमें जो भी आपका सब्सिडी का अमाउंट होगा वो डाल दिया जाएगा। अब यहाँ पे आवेदन कैसे करें, सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाला सवाल है कि हम आवेदन कैसे करें। तो देखिए ये जो है हमेशा आवेदन नहीं होता है, इसके लिए एक समय होता है, उस समय पे ही आपको आवेदन करना होता है। और इसका जो है कोई ऑनलाइन फॉर्म फिल नहीं होता है, ऑफलाइन मोड में जो है फॉर्म को फिल करना होता है। अब आप में से काफ़ी सारे लोग पूछेंगे कि ऑफलाइन हम फॉर्म को कैसे फिल करें। देखिए ऑफलाइन फॉर्म फिल करने का सबसे जो आसान तरीका है, आपके गांव के जो भी लोकल जनप्रतिनिधि है, जैसे कि मुखिया हो गए, वार्ड हो गए, सरपंच हो गए, उनके माध्यम से जो है फॉर्म को फिल करवा सकते हैं। या फिर आप ज़्यादा जानकारी के लिए ब्लॉक के जो बीडीओ होते हैं, ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर, उनसे आप मिल सकते हैं और फॉर्म को फिल करवा सकते हैं। तो जैसे कि आपने देखा कि मैंने आपको बताया कि इसका जो फॉर्म फिल होता है वो जो है ऑफलाइन मोड में फॉर्म फिल होता है, जिसके लिए आपको अपने लोकल जनप्रतिनिधि से कहना होता है या फिर आपका जो भी ब्लॉक के प्रखंड विकास पदाधिकारी होते हैं उनसे भी बोलकर आप यहाँ पे आवेदन करवा सकते हैं। आवेदन करने के बाद क्या होता है कि जांच पड़ताल होता है कि वाकई में आपने जो है पशु शेड का जो है निर्माण करवाया है कि नहीं करवाया है। उसके बाद अप्रूवल मिलने के बाद ही आपके द्वारा दिए गए अकाउंट नंबर में आपका जो भी सब्सिडी का अमाउंट होता है वो जो यहाँ पे सेंड कर दिया जाता है, जिसके माध्यम से आपको लाभ मिल जाता है। तो ये जो है सारे प्रक्रिया होते हैं। अगर आप भी पशु शेड योजना के तहत अपने पशुओं को शेड का निर्माण करवाते हैं और उस पर अनुदान पाना चाहते हैं तो इस प्रोसेस को फॉलो कर सकते हैं। इससे ज़्यादा जानकारी के लिए आप जो अपना लोकल जनप्रतिनिधि होते हैं उनसे भी आप बात कर सकते हैं और जानकारी हासिल कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं कि आपको जानकारी मिल गया होगा। फिर भी आपके मन में किसी प्रकार का क्वेश्चन होगा तो नीचे आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं, जिसके रिगार्डिंग आपको हम जानकारी देने की कोशिश करेंगे। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिए। आपके मन में कोई भी सवाल होगा तो वो भी आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं। चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप जहाँ भी हैं सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।